खरगोन जिले के जैस संगठन सारवजनिक रूप से सड़कों पर उतर कर प्रभारी मंत्री के खिलाप नारे बाजी करके दिये गई बयान पर आपत्नी जाहिर करते हुए जिला प्रशासन को ग्यापन सोपा आपको बता दे की खरगोन जिले की प्रभारी मंत्री उशा ठाकुर द्वारा जैस संगठन के विरोध में बयान देने की बात पर संगठन सड़कों पर उतरा और उचित कारवाई के नाम पर ग्यापन सोपा इस दोरान संगठन के परादिकारी रामेश और बड़ोले ने बताया कि आदिवासी समाज का उत्थान सहित समाजिक विकास कारियों में जैयत संगठन की भूमी का अग्रणी है एसे में परभारी मंत्री दोरा संगठन को तोड़ने की बात कहना समाज सेवा के खिलाफ है वही संगठन ने ग्यापन सोपते हुए मंत्री पर एफायार दर्जी करने की बात कहते हुए प्रदेश के मुख्य मंत्री को हिदायत दिये की मंत्री गूशा ठाकूर मानसिक रोगी है जिनने पत से प्रिठक करके इलाज की आवश्यकता है बरहाल आरोप प्रत्यारोप के दोर में प्रभारी मंत्री के खिलाप जैस संगठन ने सडको पर उतर कर हुंकार भरी है अब देखने वाली बात होगी कि मामला किस हद तक तूल पकरता है बारती निउस के लिए खरगों से रजाग खान की रिपॉर्ड मैं धाली को पॉर्द्रॉं कृबомеटम का कारिकम था अंगैटकर विश्वी दियाले में इसमें बन बदकार पत्टे बाती जा रहां थे उसमें एक बयान गिया उन्होंने कि जयेश संगटन जो है जो आदिवाशी के लिए काम कर रहा है सवेधानी के लिए लड़े लड़ रहा है उस संगटन को देश दोरी संगटन कहा गया जिसके विरोध में आज हमने कलेक्टर मोदे के नाम ग्यापन सोपा है और उन पर मान की गई है कि उनके अपर आदिवाशी के हित में सधेव काम कर रहा है वह संगटन को दिवाशी के लिए ख्राब हो गया है और में मुख्यमंत्री मोदे से भी मांग करता हूं कि यह काभिना मंत्री जिस पे कोरोना काल में सबसे ज़्यादा असर पड़ा है इनका मांसिक संतुलन खराब हो गया है उनको एक अच्छे डाक्टर के सला देता हूं कि इनको अच्छे अच्छे डाक्टर को दिखाये उनका इलाज कराये और पस से पर्थक किया जाए subscribe now to most exciting channel ever